भक्त बिना भगवान नहीं, भगवान बिना भक्त नहीं और इन दोनों के बिना तीर्थ नहीं। हिंदू धर्म में तीर्थ यात्रा का क्या महत्व है, इसका अंदाजा इस बात से ही लगाया जा सकता है कि अपने जीवन काल में हर कोई भरपूर कोशिश करता है कि वो एक बार तीर्थ यात्रा पर जरूर निकले। तीर्थ दर्शन की परंपरा सदियों से चली आ रही है। तीर्थ यात्रा का असली मकसद आत्मा का उद्धार करना है। ऐसे में जो व्यक्ति श्रद्धा भाव के साथ तीर्थ यात्रा पर जाता है, उसे जाने अनजाने में किए गए अपने पापों से न सिर्फ मुक्ति मिलती है, बल्कि अक्षय पुण्य की भी प्राप्ति होती है। हर साल लाखों की तादाद में लोग तीर्थ यात्रा पर जाते हैं, लेकिन अपनी तीर्थ यात्रा के दौरान किन चीजों को करने से बचना चाहिए, ये जानने के लिए हम पहुंचे दुनिया के सुप्रसिद्ध सुदर्शन चक्र ज्योतिषाचार्य श्री Santbetra Ashoka जी के पास।
देखिए, तीर्थ स्थल का हमारे धर्म शास्त्रों में विशेष महत्व है। तीर्थ स्थल जो चार धाम बनाए हैं अपने हमारे जो जगत गुरु शंकराचार्य जी ने, उसके पीछे ऑब्जेक्टिव ये था कि हमारे भारत के डिफरेंट प्रांतों के लोग आपस में इकट्ठे किसी जगह पर हों और वहाँ पर अपनी विचारधाराएं एक दूसरे के कल्चर को देखें, समझें और उसको शेयर करें, जो अच्छी चीज़ें उनको साथ लेके जाएं। तीर्थ स्थल पे जाने का सबसे बड़ा महत्व जो है वो जो है, देखिए आजकल की दिन रोज़मर्रा की जो भाग दौड़ है और तरह तरह के जो डेली लाइफ में आप तरह तरह की परेशानियां जो देखते हैं, सामना करते हैं, तो उससे जो आपके परिवार में या आपके अंदर जो नेगेटिविटी आ जाती है, उस नेगेटिविटी से बचने के लिए, उसको कम करने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी की ज़रूरत है। और उस पॉजिटिविटी को प्राप्त करने के लिए हम धार्मिक स्थलों पे जाते हैं। अब धार्मिक स्थलों पे जो सिद्ध तीर्थ स्थान है हमारे, वहाँ से पॉजिटिविटी कैसे मिलती है? सबसे बड़ा कारण है कि जो भी धार्मिक स्थल की यात्रा के लिए जाता है, एक पॉजिटिव माइंड फ्रेम के साथ जाता है। तो जब आप पॉजिटिव माइंड फ्रेम के साथ उस तीर्थ स्थल पे जाते हैं तो आप उस जगह में भी पॉजिटिविटी होगी। और कोई जो भी तीर्थ स्थल है वो किसी ना किसी देवता से जुड़ा हुआ है या किसी ना किसी सिद्ध पुरुष की तपस्थली होती है, तो उसके तपस्या का जो पुण्य प्रताप है वहाँ से आपको पॉजिटिविटी मिलती है। तो तीर्थ स्थल पे जाने के लिए आपको अपने आप को किस तरीके से तैयार करना है, तो सबसे पहले आपको बहुत ही सात्विक विचार से दिमाग में लेके, और आपकी वेशभूषा भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। आजकल के ज़माने में जब बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट हो गई है तो मैं जो बातें बताऊंगा वो अगर आप करते हैं तो इसका आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। सबसे पहले आपकी जो ये जो पांच आपके शत्रु हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह और अहंकार, इन पांचों को दिमाग में रख के इनको कैसे मिनिमाइज़ किया जाए, इनको घर से चलते ही आप मिनिमाइज़ करते हुए आप तीर्थ स्थल की तरफ पहुँचे। सबसे पहले आता काम। काम को मिनिमाइज़ करने के लिए आप अपनी वेशभूषा को जितनी साधारण कर सकते हैं उस साधारण वेशभूषा में आप तीर्थस्थल की तरफ जाइएगा। दूसरा, मस्तक पे अगर आप तिलक लगा लेते हैं, कानों पे आप तिलक लगाते हैं, तो इन दोनों से एक तो जो भी आपको देखेगा उसकी दृष्टि आपकी तरफ गलत नहीं होगी, ना ही आप जिसको देखेंगे आपकी दृष्टि में कहीं से काम या किसी तरीके का वो गलत विचार नहीं आएगा। कान पे लगाने से यह है कि आप गलत बात सुनेंगे नहीं, गलत बात पे ध्यान नहीं देंगे, ये इसलिए लगाया हुआ है। तो तीर्थ के तरफ आप जब जाते हैं, तीर्थ स्थान की तरफ जाते हैं, तो आप सबसे पहले आपकी वृत्ति सात्विक सोच, जिस तीर्थ की तरफ आप जा रहे हैं उस तीर्थ के जो देवता हैं, जैसे आप बद्रीनाथ की बात कर रहे हैं तो बद्रीनाथ में भगवान विष्णु साक्षात हैं। कलयुग में अगर कहीं साक्षात हैं तो भगवान विष्णु जो हैं बद्रीनाथ में हैं। तो अगर आप बद्रीनाथ की यात्रा करते हैं तो रास्ते भर काम के लिए मैंने बताया आपकी वेशभूषा जो है अच्छी होनी चाहिए, बिल्कुल साधारण होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़े ब्रांड कपड़े मत पहन के जाइएगा, ऐसे कपड़े मत पहन के जाइएगा, जीन्स वीन्स जो हैं लूज़ कपड़े पहन के जाइएगा जिसमें आप कंफर्टेबल रहें। क्रोध को, काम के बाद आता है क्रोध को कंट्रोल करने के लिए आप रास्ते भर जिस देवता या जिस जिस तीर्थ पे जा रहे हैं उसका मानसिक, उसके मंत्र का मानसिक जाप करते हुए जाएं। जैसे भगवान विष्णु का जो स्थान है आपका बद्रीनाथ, तो वहाँ आपके गेट के ऊपर वहाँ का जो मंत्र है, मूल मंत्र वो लिखा हुआ है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ओम नमो नारायण। इस मंत्र का मानसिक जाप करते हुए, मुंह से नहीं बोलना आपको, शो ऑफ नहीं करना है, मानसिक जाप करते हुए जाएं। तो उससे क्या होगा, आप कम बोलेंगे, अगर किसी से गलती भी हो जाती है तो आपको क्रोध नहीं आएगा। दूसरा, जब भी आप किसी तीर्थ पे जाते हैं तो आपके शुभ कमाई में से जो भी आप व्यवसाय करते हैं या नौकरी करते हैं उसमें से दशांश निकालते हैं तो वो साथ लेके जाइएगा और उसको रास्ते में तीर्थ यात्रा में आप दान करते हुए जाएं। तो आप दे रहे हैं, किसी से एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो वो लोभ वाली चीज़ दिमाग में नहीं रहती, क्योंकि आप बांटते हुए जा रहे हैं, उससे जो आपको एक पॉजिटिविटी मिलती है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अगर आप परिवार के साथ में हैं, लेकिन आपका ध्यान किधर है, अगर आप मानसिक जाप करते हुए जा रहे हैं तो उस तीर्थ की तरफ है, तो मोह भी उसमें से निकल जाता है। और अहंकार अगर इन चारों पे कंट्रोल कर लिया तो आप पे कहीं पे भी इस यात्रा में अहंकार नहीं आना चाहिए कि मैं ये हूँ या आपको वहाँ वीवीआईपी दर्शन करने हैं, बिल्कुल सादगी में जाइएगा। तो इन पांचों को अगर कंट्रोल करते हुए जाते हैं तो इस यात्रा में, चाहे वो एक दिन की है, दो दिन की है, तीन दिन की है, तो आपके, और आपको एक चीज़ और बताऊं, आप कभी अपने दिमाग में ये मत सोच के चलिएगा कि मैं जा रहा हूँ यात्रा पे, या मैं परिवार का लेके जा रहा हूँ, या मैं अपने मित्रों को साथ लेके जा रहा हूँ। ये उनकी कॉल है जिन्होंने आपको बुलाया, बिना उनकी कॉल के आप नहीं जा सकते। तो इसमें से वो अहंकार वाली चीज़ भी आपकी ख़त्म हो जाती है। आप हाथ जोड़ के उनका ध्यान करिएगा कि आपका बहुत बहुत आपने हमें याद किया और हम आपके दर्शन के लिए आ रहे हैं। तो ये चीज़ें अगर आप साथ लेके चलते हैं।
तो आचार्य जी,
दूसरा, आप जब किसी भी तीर्थ या स्थान पे जाते हैं तो वहाँ पे आपको अपनी प्रेजेंस हर जगह पे दायर करते हुए चलना है। कैसे? किसी गरीब रास्ते में आपसे कुछ मांगता है तो उसको आप यथा सामर्थ्य खुश होकर दान करें, उसमें उसको हट जा या कुछ ऐसा कुछ मत करें। आगे मंदिर में जाते हैं तो मंदिर का जो पुजारी है उसको भी यथा सामर्थ्य आप दान करें। वहाँ के जो धर्माधिकारी हैं उनको दान करें। होता क्या है, जब आप थोड़ा सा हट के अपनी प्रेजेंस, अपनी हाजिरी लगवाते हैं तो वहाँ जो उस मंदिर के जो पुजारी हैं, जब वहाँ के जो सेवादार हैं, उनकी आंखों में आपकी एक तस्वीर आ जाती है कि एक ऐसा बंदी भी बंदा भी आया था। तो वो अगर आपको याद करते हैं तो आपकी हाजिरी फिर दोबारा लगेगी। तो आप जब भी किसी तीर्थ स्थल को जाएं तो अपनी प्रेजेंस आप देते हुए जाएं।
तो आचार्य जी, ऐसा भी है कि कहा जाता है कि चारों धामों की यात्रा बूढ़े बुजुर्गों को करनी चाहिए, तो सबसे पहले माता पिता को करवाएं, उसके बाद खुद जाएं।
हाँ जी, देखिए, सबसे बड़ा तीर्थ तो आपके माता पिता हैं। अगर वो खुश हैं तो आपके सारे तीर्थ हो जाते हैं। और माता पिता के जीवित होते हुए आप पहले उनको तीर्थ यात्रा पे भेजें या अपने साथ उनको तीर्थ यात्रा पे लेकर।
और जब हम तीर्थ यात्रा पे जाते हैं तो किन-किन चीज़ों का हमें परहेज करना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले आपको सात्विक वृत्ति से, सात्विक मानसिकता से जाना है। उसमें आपके खान पान में जो है किसी भी तरीके की कोई वो तामसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। कोशिश करें आप लहसुन प्याज भी ना खाएं, लेकिन होटल्स में तो आपको रास्ते में तो खाना तो होटल्स का ही है। अगर हो सकता है तो आप सिंपल दाल और सिंपल खाना लें, सात्विक चीज़ों का ही, फल फ्रूट का ही सेवन करें और वही चीज़ें आप दान भी करें। कुछ लोग जो हैं धार्मिक यात्रा को, तीर्थ यात्रा को भी एज आपका जो है एक, उसे क्या बोलते हैं, घूमने फिरने का पिकनिक वो बना के जाते हैं। उससे वो बजाय वहाँ से कुछ लेके आने के अपने ऊपर पाप चढ़ा के जाते हैं। तो इसलिए आपकी मानसिक वृत्ति, आपका नेचर और आपका खान-पान टोटली सात्विक आध्यात्मिक सोच के साथ जाएंगे तो वहाँ से आप पॉजिटिविटी लेके आएंगे, बहुत पॉजिटिव होके आएंगे। और आने के बाद आपकी जो भी परेशानियां थी वो परेशानियां आपकी आस्ता आस्ता दूर होना शुरू हो जाएंगी। और फिर आपको ये लगेगा कि मैं वहाँ गया था, इस परेशानी में गया था और वहाँ से आने के बाद मेरी परेशानियां दूर हो गई हैं। तो नॉर्मली अगर जैसा मैंने बताया इस तरीके से आप तीर्थ यात्रा करते हैं, सात्विकता के साथ मानसिक जाप करते हुए और काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार को कंट्रोल करते हुए यात्रा के बीच में, तो आपको बार-बार बुलावा आएगा, आप बार-बार जल्दी-जल्दी जाएंगे।